वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट information यहाँ पर आप Airforce X Y group student के लिए। और यहाँ पे एयरफोर्स का इंग्लिश का मेगा मॉक टेस्ट है, आपको यहाँ पर प्रोवाइडेड किया जाएगा, जो कि फ्री होगा। Pariksha app पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इसके साथ ही इसका जो टाइम होगा सुबह नौ बजे से रात को नौ बजे तक होगा। इस फ्री आप इस मॉक टेस्ट है उसको दे सकते हो और Pariksha app पर ही होगा, ठीक है। तो तीन मई को होगा और संडे को है तीन मई को, ठीक है। और यहाँ पर नौ ए एम से नौ पी एम तक ये आपका इंग्लिश का मेगा मॉक टेस्ट होगा, जो कोई फ्री होगा और लगभग हज़ारों लाखों की संख्या में स्टूडेंट है इस exam को देंगे। तो दीजिए और अपने स्कोर को आगे बढ़ाइए और बूस्ट कीजिए।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel airforce navy study पर। तो यहाँ पर देखिए, इंडियन एयरफोर्स स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ा अपडेट है और इस अपडेट को यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की जाए तो चैनल पर कंटिन्यू बने रहे और वीडियो पर कंटिन्यू बने रहे। और इसके साथ ही उसके बाद कमेंट करें, जब आपको सारी चीज़ें यहाँ पर अपडेट है वो समझा दिया जाए, उसके बाद यहाँ पर आपको कमेंट करना है। तो सबसे पहले बता दिया, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कर जरूर बताइए कि आपको वीडियो के अनुसार एनालिसिस किस तरह का लगा। और इसके साथ ही आप यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई भी राय है वो अपडेट में वहाँ पर कमेंट बॉक्स में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि अब यहाँ पर ज़्यादातर मैंने कई वीडियो में देखे तो पीएसएल की जगह यहाँ पर जो चर्चा चल रही है वो एआईएसएल की चल रही है, ठीक है। यानी कि पीएसएल की जगह एआईएसएल की चर्चा चल रही है। कई बच्चों को तो पता ही नहीं है पीएसएल क्या होता है, प्रिजन सिलेक्शन लिस्ट होता है, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि सेकंड फेज पास कर चुके जो बच्चे हैं और उसके बाद जो मेडिकल में फिट अनफिट और सेकंड फेज जो पास कर चुके बच्चे हैं उनके वहाँ पर है, चाहे वो मेडिकल फिट हो चाहे अनफिट हो चाहे वो एबसेंट रहे हो मेडिकल में, उन सब की लिस्ट है वो निकाली जाती है, वो होती है प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट, ठीक है, उनको मैं बता देता हूँ। अब एक लिस्ट है जो ज़्यादातर अपडेट हो रही है एआईएसएल। अब एआईएसएल का जो हमारी ये बैच है, जैसे कि अब आप जानते हो कि लॉकडाउन की वजह से batch zero one two zero two one का यहाँ पर क्या हो रहा है, exam नहीं हो पा रहा है। और इसके साथ ही दूसरी कंडीशन में लॉकडाउन है, उसको पता है सत्रह मई तक आपका कर दिया है। तो इस स्थिति में देखते हो कि कह रहे थे एयरफोर्स वाले कि आपका पंद्रह मई मिडल भी मई तक आपका अपडेट दे दिया जाएगा, तो सत्रह मई को यदि लॉकडाउन खुल भी जाता है अट्ठारह को, तो दो चार दिन में अपडेट देने में लग जाएगा, मतलब वो मिडल मई तक भी आपका अपडेट आपके पास नहीं पहुँच पाएगा। तो यहाँ पर बात करते हैं पीएसएल की प्रोविजन सिलेक्शन लिस्ट आप ध्यान कर चुके होंगे। अब यहाँ पर आते हैं एआईएसएल, ठीक है, एआईएसएल। तो यहाँ पर एआईएसएल है वो किस तरह इफेक्ट करेगी हमारे exam है वो दोनों हम कैसे कह सकते हैं कि batch जीरो वन और टू जीरो टू वन का एक साथ यहाँ पर हो सकता है। देखो वो किस तरह होगा, एयरफोर्स की एआईएसएल लिस्ट के अनुसार होगा। मतलब ये होता है एआईएसएल क्या होती है, all India selection list, all India selection list. मतलब कि जैसे और जब ऑफलाइन exam होता था तो क्या होता था कि आपका जो exam होता था साल में एक बार वहाँ पर exam होता था, आप सभी को पता है, और साल में वहाँ पर exam एक बार exam होता था और लगभग वहाँ पर जो बच्चे हैं सात हज़ार या छः हज़ार बच्चे हैं एक साथ लिए जाते थे। और उस ए I S L list का ये फ़ायदा होता था कि उसमें जो भी बच्चे का नाम आया है तो उसमें से नाइन्टी नाइन परसेंट बच्चे या कई बार तो सौ के सौ परसेंट बच्चे भी ले लिए जाते थे। लेकिन आप देखते हो कि जो पीएसएल होती है उसमें ये इस तरह का परसेंट नहीं होता है। उसमें से जो लिए जाते हैं वो लगभग 80 से 85 परसेंट स्टूडेंट है वो लिए जाते हैं, ठीक है, इस तरह का होता है। लेकिन ए I S L student के लिए फ़ायदेमंद है। यदि यहाँ पर जो लॉकडाउन है आपका मई तक पूरा जाता है तो मई के बाद यदि जून में, जुलाई में वो exam कंडक्ट नहीं करा पाएंगे, क्योंकि दोबारा से सितंबर में आपके ऑनलाइन exam हो जाएंगे। यदि यहाँ पर आपका बैच है zero one two zero two one और इस दोनों का जो बैच है एक साथ यहाँ पर होता है, ठीक है, तो उस समय इस ये स्थिति होती है कि A I S L list आपकी लिख के आएगी, ठीक है। तो ऐसा ही मैंने बता दिया कि वहाँ पर पूरे एक साल की लिस्ट होती है, उसमें छः महीने पर एक बार बच्चों को ज्वाइनिंग दी जाती है और एक बार छः महीने पर आधे साढ़े तीन हज़ार बच्चों को ज्वाइनिंग दी जाती है। इसका फ़ायदा ए I S L का ये आता है कि आपका एक साल का मेडिकल प्रोसेस बनता है, मतलब मेडिकल में ग्रीन कार्ड आप देखते हो कि जो पी एस एल में छः महीने का होता है वो उस समय एक साल का होता था, ठीक है। और यहाँ पर ए I S L है वो, वो भी छः साल के छः महीने के लिए वैलिड होती थी, लेकिन यहाँ पर जो पी एस एल है वो वैलिड कितने के लिए होती है, सिक्स मंथ के लिए वैलिड होती है, लेकिन जो कि ए I S L है बारह मंथ के लिए वैलिड होती थी। तो ए I S L में ज़्यादातर बच्चों को सिलेक्ट किया जाता था। और यदि airforce में किसी तरह के कारणवश यहाँ पर यदि आपका जो exam है कोई भी एक exam कंडक्ट नहीं हो पाया तो आपको उस exam को अगले exam के साथ कराया जा सकता है और A I S L list है वो निकाली जा सकती है, ठीक है। तो A I S L list का फ़ायदा ये है कि उसमें जो लिस्ट निकलती है उसमें ज़्यादातर बच्चों के जो नाम होते हैं उसमें से बता दिया आपको 99% स्टूडेंट है वो उस लिस्ट में चले जाते हैं। तो ये आपको समझाना था। और आपको पता है कि अभी लॉकडाउन है 17 मई तक हो चुका है, तो आपको मतलब अभी आपको कोई अपडेट यहाँ पर मई के सेकंड वीक में PSL list से संबंधित और इसके साथ ही airforce zero one two zero batch के exam से संबंधित नहीं मिल पाएगा। तो मेरे हिसाब से समझ चुके होंगे जो मैं चीज़ समझाना चाह रहा था। यदि ए I S L आपका समझ लीजिए, यदि आपकी बार पी एस एल है वो इस बैच की लेट आती है या फिर आपका ये exam नहीं करवा पाते हैं तो आप ए एस एल लिस्ट में जुड़ जाएंगे और स्टूडेंट के लिए उसमें फ़ायदा ही होगा, ठीक है। ये एनालिसिस हमारी टीम द्वारा निकाला है और इस एनालिसिस को आपको समझना है, क्योंकि ए I S L list अब चर्चा में हो चुकी है पी एस एल लिस्ट न आने के कारण, तो इसको आपको अपडेट पहले देना था, क्योंकि airforce navy से संबंधित अपडेट हमारे द्वारा देना आपका कर्तव्य बनता है। और कि, किसी भी प्रकार का यदि आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए, कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कीजिए, हमारी टीम उसका एनालिसिस करेगी और आपको लिए बेस्ट वीडियो प्रोवाइडेड करके उसको डाउट को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।